दोस्तों स्वागत है एक फ्रेश वीडियो में और आज की इस फ्रेश एपिसोड में आप सभी को मैं लेके आ चुका हूँ टी गार्डन में। और यहाँ पे आज मैं आप सभी को असम के टी गार्डन और टी फैक्ट्री में कैसे प्रोसेसिंग होता है, अगर आप लोग आउट ऑफ असम रहते हो और आप लोग अगर टी का बिजनेस करना चाह रहे हो तो किस तरह से असम से आप लोग चाय ले जाकर, चाहे वो ग्रीन टी हो या फिर ब्लैक टी हो, कैसे ले जाकर सेल कर सकते हो और कंप्लीट कैसे वो चाय सारे आप जो लेके सेल करते हो वो बनता है, वो चीज़ें आज आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। और चाय की भी कैसे कैसे कैटेगरी वाइज डिवाइड किया जाता है, ये हर एक चीज़ें शेयर करेंगे इस वीडियो में। बेसिकली हुआ ये कि मैंने इस चैनल पे एक वीडियो डाला था काफ़ी महीने पहले, जिसमें हमने टी को कैसे प्रोसेसिंग किया जाता है, यानी कि ब्लैक टी को कैसे बनाया जाता है फैक्ट्री के अंदर। उस वीडियो में काफ़ी अच्छा खासा रिस्पांस मिला, आप लोग इधर थंबनेल देख सकते हो। तो उस वीडियो पर रिस्पांस मिलने के बाद हमने ये सोचा कि एक टी गार्डन के बारे में और चाय के बारे में एक एपिसोड चलाएं, जिसमें आप सभी को काफ़ी नॉलेज मिलेगा कि आप लोग को ये पता चलेगा कि चाय कैसे असम में होता है, चाय कैसे बनता है, साथ ही जो ग्रीन लीफ होता है उससे किस तरह से चाय को फिर चाय का फॉर्म में बनाया जाता है, किस तरह से पौधे होते हैं, ग्रीन लीफ जो होता है प्रोडक्शन चाय का, वो सारा चीज़ दिखाएं। और यहाँ पे कुछ खास जानकारी भी आप सभी को देंगे किस तरह से चाय को यहाँ से तोड़ने के बाद फैक्ट्री में जाने के बाद प्रोसेसिंग होता है, हर एक चीज़ें डिटेल रूप में आप सभी को बताएंगे। वीडियो हो सकता है थोड़ी लंबी हो, लेकिन आप लोगों को बिल्कुल डिटेल देखने को मिल जाएगा। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा, साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, अच्छा लगे तो शेयर करिए दूसरों के साथ। और अगर आप लोग आउट ऑफ असम से ये वीडियो देख रहे हो, असम के बाहर किसी भी स्टेट से अगर वीडियो देख रहे हो, तो आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा कि आप लोगों को आगे टी का बिजनेस करने में इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर आप सभी के लिए डेडिकेटेड वीडियो बना बनाकर आप सभी को हेल्प करेंगे। और बहुत से लोग उस वीडियो में कमेंट कर रहे थे कि जिस फैक्ट्री के बारे में आप बता रहे हो उसका कॉन्टैक्ट नंबर आप लोग कमेंट में दो, तो ये पॉसिबल नहीं है, किसी भी फैक्ट्री का कॉन्टैक्ट नंबर जो है आपको कमेंट सेक्शन में नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं। उसके लिए बेसिकली होगा क्या, वीडियो का अबाउट सेक्शन में आप लोगों को ईमेल आईडी मिल जाएगा, उस पर जाके हमें ईमेल करना होगा, तब जाके हम फैक्ट्री का नंबर आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। अदरवाइज इस तरह से पब्लिकली हम किसी का नंबर नहीं शेयर कर सकते हैं। तो अब चलिए हम बता बात करते हैं टी गार्डन में किस तरह से चाय हरी पत्ती जो है उगती है, उसके बाद आ, उसको कैसे ब्लैक टी में फॉर्म किया जाता है, हर एक चीज़ें विस्तार से बताते हैं। तो, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक टी गार्डन को बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या चीज़ का ज़रूरत होता है। तो सबसे पहले आपको टी गार्डन के लिए इसका नर्सरी से हमें एक प्लांट खरीदना होता है टी का। वो एक मेजर ब्रांच होता है, सिंगल एक ब्रांच रहता है। उस ब्रांच को हम लोग पहले ज़मीन में लगाते हैं, उसके बाद उससे इस तरह का कुछ देखने को मिलता है। आफ्टर थ्री टू फोर ईयर आपको इस तरह का कुछ गार्डन देखने को मिलेगा, यानी कि ये जो कंप्लीट आप देख सकते हो एक पौधे का है ये, तो ये इस तरह से तब बनता है जब इसको पर ईयर कलम करना होता है। कलम करने के बाद आपको इस तरह का कुछ एक फॉर्म में देखने को मिलता है। कैसे कलम होता है, कलम करने के बाद किस तरह से देखता है, वो भी इधर ही है, वो भी आपको दिखाएंगे। बट ये जो पोर्शन है, ये जो ग्रीन ग्रीन पोर्शन दिख रहा है, ये अभी तक कलम नहीं हुआ है। तो इसमें अब बात आती है जब एक सिंगल प्लांट को आप लगाते हो, उसके बाद पर ईयर उसको कलम करते हो। कलम का मतलब होता है कि ऊपर से इसको बराबर हिस्से में काट देना होता है। कलम का भी अलग अलग कैटेगरी है, वो आगे चल के आपको कभी और किसी वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे, जब कलम का सेपरेट वीडियो बनाएंगे तब। तो कलम करने के बाद ये इस तरह से कुछ हो जाता है और एक चाय का पेड़ को पूरे मैच्योर्ड होने में, मतलब वो प्रोडक्शन के लिए एलिजिबल हो जाता है आफ्टर टू टू थ्री इयर्स, मतलब वो 90 परसेंट मैच्योर्ड हो जाता है और चार साल में वो 100 परसेंट मैच्योर्ड हो जाता है और उसमें से वो अपने लेवल के हिसाब से पूरे ग्रीन लीफ निकलना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हो इधर ये जो जितना भी इधर का हिस्सा है ये सारे पूरे मैच्योर्ड है और इधर कंप्लीट आप लोग देख सकते हो। अगर इधर आप लोगों को दिखाएं तो कंप्लीट ये जो गार्डन है बहुत बड़ा सा कंपनी गार्डन है और ये कंप्लीट गार्डन जो है पूरा मैच्योर्ड है, आप लोग देख सकते हो इधर। तो इधर का कुछ हिस्सा आप लोगों को ब्लैक ब्लैक सा देखने को मिल रहा होगा और छोटा दिख रहा होगा। तो ये बेसिकली कलम कर दिया गया है और इस साइड अगर आप लोग देखोगे तो इस साइड ये कलम नहीं किया गया है। दोनों में फ़र्क आप लोग देख सकते हो, उसका हाइट और इसका हाइट ऑलमोस्ट बराबर था, लेकिन उसको छोड़ दिया गया, वो कलम अभी होना है। और इधर कलम करने के बाद इसका हाइट देख सकते हो आप लोग काफ़ी ज़्यादा कम हो गया, यानी कि ऑलमोस्ट एक फीट के हाइट में इसको 10-12 इंच के हाइट में इसको कलम किया गया है। अब कलम करने के बाद देखिए कलम करने का टाइमिंग क्या होता है ये चीज़ आपको बता देते हैं। एक गार्डन में प्रोडक्शन किस महीने से किस महीने तक होता है ये चीज़ आपको जानना जरूरी है। सबसे पहले देखिए प्रोडक्शन स्टार्ट होता है ऑलमोस्ट मार्च महीने से और ख़त्म हो जाता है ऑलमोस्ट दिसंबर का फर्स्ट वीक या नवंबर का लास्ट वीक तक। ये इतने महीने तक यानी कि मार्च से लेके नवंबर दिसंबर तक प्रोडक्शन होता है। उसके बाद दिसंबर मिड से कलम का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जाता है। जो ये कलम का प्रोसेस है दिसंबर मिड तक स्टार्ट कर दिया जाता है। कलम करने के बाद फिर से ये आफ्टर टू मंथ और टू एंड हाफ मंथ ये इसमें से जो सॉफ्ट सॉफ्ट पत्ते होंगे वो सारे निकलना स्टार्ट हो जाएंगे और वही सॉफ्ट पत्ते तोड़ने के बाद यहाँ पे जो वर्कर होते हैं, एम्प्लॉय होते हैं, जो लेबर वर्कर होते हैं, वो सारे पत्ते तोड़ते हैं और थ्रू व्हीकल वो सारे फैक्ट्री में जाता है। फैक्ट्री में जाने के बाद वो वहाँ से ब्लैक टी है या फिर ग्रीन टी में फॉर्म किया जाता है। तो फैक्ट्री का प्रोसेस बिल्कुल सेपरेट है, उसके बारे में भी आपको वीडियो मिल जाएगा। अभी फैक्ट्री जैसे कि क्लोजिंग में चल रहा है क्योंकि अभी सीज़न नहीं है ग्रीन लीफ का। ग्रीन लीफ का सीज़न होता है तभी जाकर फैक्ट्रीज चालू रहते हैं। तो अभी फैक्ट्रीज फ़िलहाल तो बंद है। तो फैक्ट्री जैसे स्टार्ट होगा ऑलमोस्ट मार्च महीने में, तो उस टाइम से आपको फैक्ट्रीज के अंदर के वीडियोस भी मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा अंदाज़ा लग जाएगा किस तरह से चाय वगैरह फैक्ट्री में बनते हैं, ये चीज़ें सारे आपको पता चल जाएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल में देखिए इस साइड भी ये जो गार्डन दिख रहा है, ये ऑलमोस्ट तीन साल पुराना गार्डन है। ये मुझे जहाँ तक लग रहा है ढाई तीन साल पुराना ये गार्डन है। तो देखिए इसका हाइट अभी उतना ज़्यादा नहीं हुआ है और ये उतना ज़्यादा मैच्योर्ड अभी नहीं हुआ है। आफ्टर वन ईयर ये और फुल्ली मैच्योर्ड हो जाएगा और इसका कलम करने के बाद। तो कलम का प्रोसेस का टाइमिंग अभी भी चल ही रहा है। दिसंबर का और जनवरी का फिफ्टीन मतलब पंद्रह तारीख तक ये कलम का प्रोसेसिंग चलता रहता है। उसके बाद जनवरी का इधर पंद्रह पंद्रह दिन मिल जाता है, उसके बाद फरवरी पूरे मंथ मिल जाता है, यानी कि डेढ़ दो महीने में ये कंप्लीट फिर से इसमें से नए छोटे छोटे ब्रांच आ जाते हैं, सॉफ्ट पत्ते होते हैं, वो सारे तोड़ने के बाद फिर फैक्ट्री में जाते हैं। अब आपके मन में ये आ रहा होगा कि गार्डन के अंदर इतने सारे पेड़ बड़े बड़े क्यों लगे हैं। ये बेसिकली यहाँ पे इसको सीरीज़ का पेड़ बोला जाता है। I don't know आप लोग उसको इंग्लिश में क्या बोला जाता है हमें नहीं पता, लेकिन ये सीरीज़ का पेड़ होता है जो गार्डन होता है उसमें छाँव के लिए, यानी कि असम का वेदर आप सभी को पता होगा एक ऐसा वेदर है जो कि चाय के लिए परफेक्ट वेदर माना जाता है। फिर भी धूप ज़्यादा ना लगे इस वजह से इन सारे पौधों को दिया जाता है गार्डन के बीच बीच में। और ये पौधा जो, ये जो बड़े बड़े पेड़ होते हैं ये एट the end जब कलम होता है और पेड़ ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो उसका एक दूसरा भी बेनिफिट मिलता है, वो भी आपके सामने शेयर करेंगे हम। बेसिकली ये छाया के लिए दिया जाता है और बीच बीच में आपको नाले भी देखने को मिल रहे होंगे। इधर इस प्लॉट में अगर आपको दिखाएं तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिखेगा क्योंकि ये कलम कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गार्डन का बिल्कुल साइड से यहाँ पे बड़े नाले यहाँ पे बनाए हुए हैं, ड्रेनेज सिस्टम। और इधर अगर बीच में भी देखोगे आप लोग तो यहाँ पे भी बीचों बीच आपको नाले मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो ये नाले का रीज़न ये होता है, बेसिकली चाय ऐसा जगह में होता है जहाँ पे पानी इकट्ठा ना हो, तो यहाँ पे नाले इसलिए बनाए जाते हैं कि सारे जो बरसात का पानी हो वो सारा पानी इकट्ठा होके नाले में बह जाए और पानी वहाँ पे रुके ना। पानी रुकने वाले जगह पे बिल्कुल चाय नहीं होगा। चाय के लिए हमेशा ऊंची सी जगह चाहिए होती है, तो ये इस वजह से नाले बनाए जाते हैं बीच बीच में और टाइम टू टाइम इस नाले को फिर रिपेयरिंग भी किया जाता है। तो कुछ इस तरह से चाय का कंप्लीट गार्डन को तैयार किया जाता है। इस साइड भी आप लोग देख सकते हैं बीच बीच में सीरीज का पेड़ है बड़ा बड़ा सा छाए के लिए। और हमने आपको बताया था कि ये बड़े पेड़ बाद में कुछ एक अलग काम में भी लिया जाता है। तो इसमें आपको बता दें बेसिकली जब सीज़न एंड होता है ग्रीन लीफ का, तो जो भी इसमें एम्प्लॉय होते हैं गार्डन में, कंपनी गार्डन जो होते हैं उसमें एम्प्लॉय दो तरह के होते हैं, एक प्राइवेट होते हैं और एक परमानेंट होते हैं। तो जो परमानेंट होते हैं ना, यानी कि उसको परमानेंट वाले को ईयर एंडिंग में जब ये कलम वगैरह का टाइम हो जाता है, कलम होते समय उनको घर पे यूज़ करने के लिए लकड़ी का भी व्यवस्था किया जाता है। तो इन्हीं सभी पेड़ में से जो एक्स्ट्रा हो जाते हैं, अनयूजेस हो जाते हैं, उसको काट के फिर उनको लकड़ी के लिए प्रोवाइड किया जाता है। तो ये दो काम करता है ये पेड़ बीज का, एक तो छाँव देता है और जो भी परमानेंट एम्प्लॉय होता है उनको लकड़ी यूज़ के लिए आ, काम आता है। तो कुछ इस तरह से आप लोग देख सकते हो गार्डन को मेंटेन किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ और दिखाएं, जो बड़े बड़े पेड़ हैं उसमें आपको येलो येलो कलर का पट्टी देखने को मिल रहा होगा। आप लोग देख सकते हो पेड़ों में अगर ध्यान देते हो, इधर अगर पास आके आपको दिखाएं तो पेड़ों में उधर अगर आप नोटिस करेंगे तो पीले पीले कलर का पट्टी लगाया गया था जो कि फट गया है। तो ये पट्टी किस काम आती है, जो भी आ, कीड़े मकोड़े होते हैं वो पेड़ पे ना चढ़े और पेड़ पे ज़्यादा ना हो। एक्चुअली उस पीले पट्टी में ग्लू होता है, उस ग्लू में जो कीड़े होते हैं वो चपक जाते हैं और उस वजह से ये पीले पट्टी लगाए हैं और उसमें बेसिकली ग्लू का काम करता है वो। अब देखिए यहाँ पे बात आती है कलम हो जाने के बाद। अभी आप लोगों को देख रहा होगा मौसम, वीडियो में देख के ये अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, यानी कि आज कल से बेसिकली यहाँ बारिश हो रही है और आज तारीख है आपका तेरह तारीख, ठीक है ना। तो बारह तारीख से यहाँ पे बारिश हो रही है और ये जो बारिश है कलम होने के बाद अगर बारिश हो जाती है तो ये बहुत ही बढ़िया काम करता है इसको ब्रांच आने में। दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि बरसात कलम करने के बाद जितना होता है उतना ही ज़्यादा टी गार्डन के लिए फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि आफ्टर कलम कलम करने के बाद उसमें अगर बरसात होता है तो सॉफ्ट पत्ते बहुत जल्दी आते हैं, यानी कि ब्रांच बहुत जल्दी निकलता है उसमें और काफ़ी जल्दी ग्रो होता है और प्रोडक्शन भी जल्दी होना स्टार्ट हो जाता है। अब आप लोगों को हमने नाले का बात बताया था, तो नाले आप देख सकते हैं इधर इस साइड ये कुछ बड़े बड़े नाले होते हैं और कुछ छोटे नाले होते हैं। तो ये जो बड़े नाले होते हैं इसको सेंटर नाला बोला जाता है, यानी कि ये सेंटर नाले होते हैं। उसके बाद बीच में कुछ छोटे छोटे भी नाले होते हैं, ठीक है ना। तो ये सारे सेंटर नाले हो गए। तो इस तरह से कुछ एक टी गार्डन का पूरा कंप्लीट सीन होता है। टी गार्डन में क्या क्या है वो चीज़ें आपको दिखा दें। यहाँ पे बड़े बड़े पेड़ हैं, साथ ही आपको गार्डन्स हैं। गार्डन में कुछ हिस्से इधर कलम हुए हैं, उधर नहीं हुआ है। और अगर 360 मोड में आपको दिखाएं तो चारों ओर आप लोगों को सिर्फ देखोगे तो गार्डन ही गार्डन दिखेगा, क्योंकि ये कंपनी गार्डन है बेसिकली। और इस गार्डन में आपको बहुत बड़े एरिए में, बहुत बड़े प्लॉट में ये गार्डन है, तो आप लोग देख सकते हो गार्डन के चारों हिस्से में। और यहाँ पे एक चीज़ और आपको दिखाना चाह रहे हैं, उस साइड अगर नोटिस करेंगे आप लोग तो वहाँ पे आपको एक छोटा सा घर देखने को मिल रहा है। वो घर बेसिकली दो पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है। वो जो छोटा सा घर आपको देखने को मिल रहा है वो कंपनी गार्डन में या फिर कोई भी गार्डन में वो घर होता है बेसिकली। और भी इधर घर है लेकिन आपको इतना दूर से दिख नहीं पाएगा। लेकिन ये जो घर है आप लोग देखो, इसमें बेसिकली जब पत्ता को तोड़ लिया जाता है तो धूप से बचने के लिए भी उसमें रखा जाता है। और इसमें मैक्सिमम टी गार्डन में प्लकिंग के लिए लेडीज़ वर्कर का यूज़ किया जाता है। तो लेडी वर्कर जो काम करती हैं उनके छोटे बच्चे भी होते हैं, तो वो सारे उस घर में रहते हैं, अपना टाइम को स्पेंड करते हैं आ, उसमें देखभाल करने के लिए और भी आदमी हुआ करते हैं। तो इस तरह से कुछ वो घर का यूज़ किया जाता है। घर बगान में थोड़े थोड़े दूर में आपको वो मिल जाएगा, क्योंकि जिस साइड उसमें वर्कर काम करते हैं, लेडी वर्कर, उनके कोई बच्चे हो गए या फिर उनके पीने वाला पानी हो गया, उनका खाना हो गया, हर कुछ उनको टिफ़िन लेके आना होता है, तो वो सारा उस घर में रखा जाता है। वो बिल्कुल ओपन एरिया वाला घर होता है, बस ऊपर से आपको टीन का छत मिल जाएगा, अदरवाइज़ वो बिल्कुल ओपन रहता है और उसमें पत्ते भी रखे जाते हैं धूप से बचने के लिए। तो ये कुछ काम करता है वो घर, ठीक है। उसको जैसे कि यहाँ पे झाला घर बोला जाता है उसको यहाँ का लोकल लैंग्वेज में।
और आपको ये चीज़ तो क्लियर हो गया होगा कि देखिए प्लकिंग का टाइमिंग जो होता है गार्डन में, वो बेसिकली आपको मार्च से स्टार्ट करके नवंबर या फिर दिसंबर फर्स्ट वीक तक इसमें प्लकिंग चलता है। उसके बाद इसमें ऑफ सीजन हो जाता है। उसके बाद अब जो है मार्च के बाद आपको फैक्ट्री की भी वीडियो मिलेंगी। तो इस तरह के चाय और चाय गार्डन के यानी कि चाय का खेत का कंप्लीट वीडियो इस चैनल पे आपको मिलते रहेंगे। इन सभी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।